तो पियम मूधी ने अपनी मा के निधन को शांदार शताबदी का इश्वर चननों में विराम बताया है प्रधान मंत्री नरेंडर मूधी की मा ने जुतनी सादगी से जीवन जिया उतनी ही सादगी से उन्हें अंतिम सफर और अंतिम संसकार में भी नजर आई कहां कि ऐसा नहीं नजर आया कि अंतिम संसकार प्रधान मंत्री की मा का है तो ऐसा कहीं नजारा देखने को नहीं मिला ना तो जादा वी आई पी नजर आये और ना ही कहीं सडकों पर कोई जाम लगा जाहिर है साथगी पसंद नरेंडर मोदी ने इस बात का पूरा खयाल रखा और निधन की तुरंत बाद पूरी साथगी से परिजनों की उपस्तती में ही अंतिम संसकार हुआ और इन तस्वीरों से समझा जा सकता है कि मोदी पूरी साथगी से अपनी मा को भावुक विदाई दी यही नहीं अपनी मा को कर्मयोगी के तोर पर याद करने वाले प्रधा शामिल होंगे तो यहां अंतिम विदाई दी और अब देखे कामकाज में भी प्रधान मंतरी मोदी लग गए हैं और यह तीन तस्वीरे टीवी स्क्रीन्स पर पहली वो तस्वीर जा अर्थी को कांधा देते हुए कांधा देते हुए प्रधान मंतरी मोदी नजर आ रहे हैं ना कोई ताम जाम, ना कोई भीड, ना कोई दिगज नीता मौजूद, बिलकुल आम तरीके से अंतिम विदाई दी गई, मुखागनी दी गई. ना कोई भीड, ना कोई नेता मौजूद, बिलकुल आम तरीके से मुखागनी दी गई है. दिखें, ये बहुती एक सोच और दृष्टी को दर्शाता है, जिसको दृधान मंतरी नरेंदर मोदी और इसके पहले सिर्फ नरेंदर मोदी, जब वो संगठन में या भारती जन्ता पार्टी या संग के स्वायम सेवक कितरे कारे करते रहे. उन्होंने जिस गरिमा का निरवाह उस समय किया उसी गरिमा का निरवाँ उन्होंने अपनी माता जी जो शताईू होकर जिन्होंने शरीर छोड़ा उनके जाने पर भी प्रधानमंत्री ने देखिया आप की एकदम सुबह-सुबह का समय चुना गया नौ साले नौ बजे के बीच में मुखागनी भी दे दी गई और कोई क्योंकि प्रधान मंतरी जानते थे कि पूरे देश से ना सिर्फ वी आईपी जितने हैं भारती जनता पार्टी शास्तिरों के मुख्य मंतरी तमाम पदादेकारी, मंतरी गण, केंद्रिय मंतरी गण और दूसरी पार्टीयों के प्रमुख नेता और देश-विदेश के दूसरे लोग भी है आमतोर पर ऐसे मौकों पर सभी बड़ी संख्या में आने की इच्छा भी रखते हैं और दिवंगत वेक्तित्तों को अपने शद्धा सुमन भी अर्पित करना चाहते हैं इसी को देखते हुए प्रधान मंतरी ने और उनके परिवार ने इस तरह से पूरा इस कारिक्रम को तै किया कि सुबह सुबह ये कारिक्रम संपादित होगा है तलके उनका हीरा बा का निधन हुआ और चंद घंटों बाद ही यानि तीन सवा तीन बजे की ये घटना है और मुश्किल से पांच-छे घंटों के भीतर ही ततकाल पार्थे उशरीर को विश्राम घाट ले जाया गया और वहां मुखागनी दे दी गई कोई ट्राफिक जाम नहीं कोई शहर में भीड नहीं अंतिम यात्रा में हजारों लोगों का हुजूम नहीं और इसकी पीछे वजे यही है कि कर्म प्रदान है वो एक भरा पूरा जीवन जीकर बहाविदा हुई है जो गहरी पीड़ा है विक्तिकत ख्षती है उससे बिल्कुल भी इंकार नहीं है उस गहरी पीड़ा से प्रदान मंतरी भरे है लेकिन एक कर्म योगी की तरह माता जी को अपनी मा को अंतिम विदाई देने के बाद प्रदान मंतरी फिर उसी कारे में जुट गए है जिसका आशिरवाद उन्होंने अपनी मा से ही लिया है कि बेटा हमेशा अपने कर्म पर डटे रहो अपने कर्म को लेकर आगे बढ़ते रहो तो एक बहुती अनुकर्णी उदाहरन प्रदान मंतरी रिंदर मोदी ने प्रस्तुत किया है कि आमतर पर राजनिताओं के सुख और दुख के आऊसरों पर हजारों लाखों लोगों की भीड उमरती है दो दो तीन तीन तिन तक जिस भी शहर में ये गटना कर्म गटता है वो चाहे सुख का हो या दुख का हो वहाँ लोगों का हुजूम उमरता है और उस शहर में परिशानियां होती है चुनोतियां होती है लेकिन ये जिस तरह से जिस सादगी से ये सब संपन हुआ है वो अपने आप में एक मिसाल है एक अनुकर्णी उदारण है जी शरत जी बलकुल ठीक कहा आपने पैसे के साथ एक किताब नहीं माफ कीजे भगवत गीता जो हमारा ग्रंथ है वो दिया जाता था उनको और ऐसे में एक शलोक है कि कर्म करता जा और फल की चिंता मत कर और ऐसे में जो प्रधान मंतरी कर्म कर रहे हैं सभी को संदेश भी मिल रहा है माता जी से जो ने सीख मिली है वो पूरी दुनिया तक भी बहुत पहुच रही है बहुत बहुत शुक्रिया हम ऐसे चुणने के लिए और तमाम बाचीत के लिए तो देखिए शानदार शताबदी का इश्वर चर्णों में विराम ये वो शब्द हैं जो ट्वीट के जरिये प्रधान मंत्री मोदी ने लिखे और सभी को जानकारी साजा की ननिंद्र मोदी की माँ पंच्तत में विलीन हो चुकी है और माँ को मुखागनी दी गई है और ये तस्वीरे भी आपको टीवी स्क्रीन्स पर दिखा रहे है तो अर्थी को कंधा दिया गया